Good morning to all. ये एक नई सीरीज़ होगी जिसमें हम evolution of the Indian constitution, ये एक हाई यील्ड सीरीज़ होगी जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कैसे इवोल्व हुआ इसको हम पूरी तरह से डिकोड करेंगे और पूरा बेसिक के साथ समझेंगे। और इसको हमने दो भागों में बांटेंगे, एक तो प्री इंडिपेंडेंस और आफ्टर इंडिपेंडेंस। इससे जो कॉन्स्टिट्यूशन का जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ और अभी जो लेटेस्ट 2023 तक कैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या बदलाव आए हैं उनको हम पूरा कोर के साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि हर बार UPSC में प्री और Mains में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं। पहले थोड़े बैकग्राउंड की बात करते हैं। जब मौर्यन एम्पायर था उस टाइम पे भी कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल को फॉलो किया जाता था। जो रोका अशोका के मेजर रॉक एडिक्ट्स थे, पिलर थे, माइनर रॉक्स थे, उनके ऊपर भी कुछ रेफरेंस डाले जाते थे। उनको डायरेक्शन बोला जाता था कि किंग की तरफ से ये डायरेक्शन है, लोगों को फॉलो करना चाहिए। तो वहीं से एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन के ट्रेसेस आ जाते हैं। लेकिन जो आज का हमारा संविधान है उसको आप देखोगे तो इसका रेफरेंस लिया जाता है जब 1773 जो पहला रेगुलेटिंग एक्ट आया वहाँ से हम ट्रेस करते हैं, और 1947 का इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आया। ये सारी चीज़ें हम डिटेल में कवर करेंगे सीक्वेंस में। और जो बीच के एक्ट हैं जैसे 1781 का है, 1793 का है, उनको हम साथ साथ में कवर करेंगे ताकि आपको पूरा बैकग्राउंड के साथ में चीज़ें समझ में आए। और ये इतनी अच्छी सीरीज़ होगी, इसको कंटिन्यूसली फॉलो करना, आपका एक भी पॉइंट मिस नहीं होगा और आपको कहीं से कोई फिर बाद में सोर्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। आप सिर्फ रिवाइज कर सकते हो और इस वीडियो को बार बार देख सकते हो। तो पहले बैकग्राउंड की बात करते हैं कि ये 1773 एक्ट आया क्यों था। जैसा कि आपको पता ही है कि जो ब्रिटिश इंडिया वाले थे, जो 1600 ईस्वी में, 1600 सदी में ये लोग यहाँ पे एज ए ट्रेडिंग कंपनी आए थे। और ट्रेडिंग कंपनी कैसे आए थे, जो क्वीन एलिजाबेथ थी वहाँ पे ब्रिटेन में, वो इनको चार्टर इशू करती थी कि ईस्ट इंडीज़, मतलब ईस्ट इंडीज़ जो कंट्री हैं, इंडिया हो गया, बाकी कंट्री हो गए, इनमें उनको ट्रेड करने के चार्टर दिए जाते थे। और उन्हीं के बल पे वहाँ पे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी, ब्रिटिश पार्लियामेंट में वोटिंग होती थी एमपीज़ की, और वहाँ पे पूरी फंडिंग और पूरा कॉमर्शियल बैकिंग इन कंपनीज के थ्रू जाता था। तो जो कंपनी इंडिया में और बाकी इन कंट्रीज़ में, श्रीलंका में, इंडोनेशिया में कॉमर्शियल एक्टिविटी करना चाह रही थी, उसको ईस्ट इंडिया कंपनी बोला गया था। और ईस्ट इंडिया कंपनी जब इंडिया में आई तो उससे पहले यहाँ पे पोर्तुगीज़ थे, डच थे, इन्होंने ऑलरेडी अपनी काफ़ी ज़्यादा फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश कर रखी, जैसे सूरत में, मसूलीपट्टनम में, गुजरात में। और इनके लिए ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए अपना बिजनेस यहाँ पे स्टार्ट करना काफ़ी चैलेंजिंग था। लेकिन इन्होंने जैसे सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी, उसमें लॉर्ड क्लाइव में बैटल जीती, फिर सत्रह सौ चौंसठ में बैटल ऑफ बक्सर इन्होंने जीती। तो उसके बाद में क्या हुआ कि बंगाल जो कि बहुत ही रिच था उस टाइम पे इंडिया में, आज भी रिच है, तो उस टाइम जितना ट्रेड हो रहा था बंगाल से अपना बे ऑफ बंगाल होते हुए बाकी कंट्रीज़ के साथ में ट्रेड था। तो बंगाल जैसे इनके हाथ में आ जाता है तो उसके बाद में इनका वर्चस्व इंडिया में और ज़्यादा बढ़ जाता है। और बैटल ऑफ बक्सर के बाद में इनको दीवानी राइट्स मिलते हैं। दीवानी राइट्स क्या होते हैं? दीवानी राइट रेवेन्यू राइट्स होते हैं, दीवानी राइट। और ये बंगाल, बिहार और उड़ीसा तीन जगह के इनको राइट मिल जाते हैं। और उस राइट में क्या था कि जो एनुअल सब्सिडी थी वो पे की जाती थी शाह आलम टू उस टाइम पे जो मुगल एम्पायर थे उनको, और उनको जो दूसरे थे शुजाउद्दौला उनको पेंशन में भेज दिया। और कंपनी ने अपने खुद के डिप्टी दीवान मोहम्मद रजा खान और राजा सिताब राय, इन दोनों को अपना दीवान अपॉइंट किया और इनके थ्रू अपना पूरा रेवेन्यू यहाँ पे कलेक्शन करते थे। ऑल्दो सत्रह सौ सड़सठ से ही इन्होंने फर्स्ट इंटरवेंशन स्टार्ट कर दिया था इंडियन के अफेयर्स में। उससे पहले इंडियन के इंटरनल अफेयर में लोग इंटरफेयर नहीं करते थे क्योंकि इनका मेन फोकस ट्रेड में था। बट 1767 के बाद में इन्होंने स्टार्ट किया और 1765 से लेकर 72, सात साल के इस रूल को एक बोला जाता है dual system of the government. Dual system of government क्या था कि कंपनी के पास सिर्फ अथॉरिटी थी कि वो अपने रेवेन्यू राइट लेंगे, अपने कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ करेंगे, दस्तक के राइट थे इनके पास, दीवानी राइट थे, बट इनके पास कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी। और जो इंडियन रिप्रेजेंटेटिव थे उस टाइम, जो शुजाउद्दौला और बाकी जो यहाँ के लोकल किंग थे, उनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी थी लेकिन अथॉरिटी नहीं थी, क्योंकि पूरी ये अपनी कंपनी ने इंटरफेयर स्टार्ट कर दिया और उसके कारण उन्होंने अपना राज स्टार्ट कर दिया। तो इस पीरियड में क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा रैम्पेंट करप्शन देखने को मिला। करप्शन कैसे कि जो कंपनी के थे, कंपनी में जो उसके स्टेक होल्डर्स थे जैसे लॉर्ड क्लाइव, ठीक है, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा करप्शन के चार्जेस थे। जब इंडिया से जाते थे लोग तो इतनी ज़्यादा वेल्थ लूट के ले जाते थे कि वहाँ पे जाके कईयों को तो कोर्ट में स्यू किया गया। और उस करप्शन के कारण क्या हुआ कि कंपनी के शेयर्स कम हो गए लेकिन इंडिविजुअल के शेयर होल्डर बहुत ज़्यादा हो गए, इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा रिच हो गए, क्योंकि इन्होंने कंपनी की बजाय यहाँ पे प्राइवेट ट्रेडिंग स्टार्ट की। जो इंडिया में जो लोकल वेंडर्स थे, लोकल मर्चेंट थे, उनके साथ में प्राइवेट ट्रेडिंग करते थे और सारी वेल्थ को सिर्फ अपने काम के इस्तेमाल करते थे, न कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को देने के लिए। सबसे ज़्यादा ये रेवेन्यू कलेक्शन करने लगे। जो पेजेंट्री क्लास थी उस टाइम आपने देखा कि कितने पेजेंट के रिवोल्ट हो रहे थे, वो इसलिए हो रहे थे कि पेजेंट्री क्लास को पूरा अप्रेस किया जा रहा था और कंपनी यहाँ पे बैंकरप्ट होने को हो गई, मतलब कंपनी का दिवालिया सा निकल गया और जो कंपनी के सर्वेंट थे और ज़्यादा रिच हो गए। तो उस टाइम ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सोचा कि हमें कुछ ना कुछ तो इनके ऊपर रूल लगाने की ज़रूरत है और उसी से मतलब उनकी एक्टिविटीज़ को रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया। तो इसी के नाम से आता है कि इसको बोला जाता है रेगुलेटिंग एक्ट, मतलब कंपनी को फर्स्ट टाइम ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा एक डायरेक्ट कंट्रोल किया जाने लगा और जितने भी इसके अफेयर्स हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में उसको पूरी तरह से रेगुलेट करना। तो रेगुलेट करने के लिए इनको कुछ कानून बनाने पड़ेंगे। तो इन्होंने इस तरह के कानून बनाए कि बंगाल को अपना एक नोडल पॉइंट रखेंगे और मद्रास और बॉम्बे, उस टाइम पे ज़्यादा प्रिंसेस नहीं थे, इतने प्रोविंशियल स्टेट नहीं थे, जो मेन मेन सेंटर थे उनको ये काबू में करना चाह रहे थे।
तो गवर्नर ऑफ बंगाल था, उसको डेजिग्नेट बढ़ा दिया इन्होंने, गवर्नर जनरल ऑफ द बंगाल बना दिया, ताकि ये एक, अ, सिर्फ गवर्नर जनरल से बात करेंगे और वो उनको ब्रिटिश को बाकी कंपनी की एक्टिविटीज़ के बारे में रिपोर्ट करेंगे। और उसके साथ में इन्होंने एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बना दी। उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल में चार मेंबर, क्योंकि अकेला गवर्नर जनरल तो संभाल नहीं सकता, इसलिए चार मेंबर्स उसको असिस्ट करने के लिए जो भी एक्टिविटी होंगे उसे असिस्ट करेंगे। और पहला गवर्नर जनरल कौन था? ये वारेन हेस्टिंग। वारेन हेस्टिंग सबसे पहला गवर्नर जनरल था। उसमें क्या हुआ कि जो मद्रास और बॉम्बे है उनकी प्रेसिडेंसी को सबॉर्डिनेट बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ द बंगाल। और पहले क्या था, तीनों प्रेसिडेंसी एक बराबर होती थी। और उसी टाइम पे इन्होंने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट भी इस्टेब्लिश किया था। तो सुप्रीम कोर्ट का आप देख रहे हो कि जेनेसिस कहाँ से स्टार्ट हो रहा है। उन्होंने कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश किया था 1774 में। एक सीजेआई था उस टाइम पे और तीन अदर जजेस। और सुप्रीम कोर्ट का काम क्या था? सुप्रीम कोर्ट का मेन ये था कि जो कंपनी के सर्वेंट हैं अगर प्राइवेट ट्रेड करेंगे तो उनको उसमें ट्रायल किया जा सकता है, उनको कोई अगर नेटिव से ब्राइब लेते हैं तो उसको भी ट्रायल किया जा सकता है। और जो ब्रिटिश के उप-, ब्रिटिश गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल कंपनी के ऊपर किया, और जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे जो कि इनकी गवर्निंग बॉडी थी कंपनी की, वो जितने भी सिविल राइट, रेवेन्यू राइट और मिलिट्री अफेयर्स हैं उनकी रिपोर्ट डायरेक्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट को देगी। तो यहाँ पे हमारा 1773 एक्ट हम ख़त्म करते हैं। इसके तुरंत बाद आया था 1781 का एक्ट। इस एक्ट को बोला जाता है act of settlement. Act of settlement क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें काफ़ी डिफेक्ट रह गए। एक तो सुप्रीम कोर्ट की पावर को पूरी तरह से इन्होंने, अ, क्लैरिफिकेशन नहीं दिया। सेकंड क्या हुआ, जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के फंक्शन बहुत ज़्यादा हो गए, क्योंकि वो revenue right, civil right, military right, political right, मतलब काफ़ी चीज़ों को वो अकेले ही संभाले थे, उनको मुश्किल पड़ रहा था। दूसरा क्या हुआ, दोनों प्रेसिडेंसी उनको मद्रास और बॉम्बे को सबॉर्डिनेट कर दिया था। तो कुछ एक कमियों को दूर करने के लिए नेक्स्ट 1781 जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट बोला गया और ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया। इसके कुछ फीचर की बात करते हैं कि इसमें जो था गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल, उनको हटा दिया कि ये सुप्रीम कोर्ट की जुरिडिक्शन में नहीं आएंगे। जब भी कोई काम गवर्नर जनरल और उनकी काउंसिल अगर कोई ऑफिशियल एक्ट कर रही है तो उसको एग्जेम्प्ट किया गया कि they will not come under the ambit of the Supreme Court. और जो कंपनी के सर्वेंट थे उनको भी यहाँ से हटा दिया, मतलब सुप्रीम कोर्ट की जुरिडिक्शन को कम कर दिया। न तो ये गवर्नर जनरल पे लागू होगी, न काउंसिल पे और न कंपनी के जितने सर्वेंट थे। जब ये ऑफिशियल एक्टिविटी कर रहे हैं तब नहीं होगा, मतलब प्राइवेट ट्रेड करेंगे तो होगा। और जो रेवेन्यू मैटर्स थे और जो भी रेवेन्यू से अराइजिंग चीज़ें थी वो भी सुप्रीम कोर्ट के एम्बिट से बाहर कर दी। और इन्होंने क्या कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जो जुरिडिक्शन है, जितने भी इनहेबिटेंट हैं कोलकाता के, उनके ऊपर रहेगी, बट जो हिंदू हैं और मुस्लिम हैं तो इनकी जो गवर्न किया जाएगा वो इनके खुद के लॉज होंगे, जैसे हिंदूज का कोई पर्सनल लॉ उनके द्वारा, मुस्लिम के मोहम्मडन लॉज के द्वारा, मतलब जो रिलीजियस चीज़ें थी उनमें इन्होंने कोई इंटरफेयर नहीं किया। और जो भी अपील्स आती, जैसे प्रोविंशियल कोर्ट भी इस्टेब्लिश कर रखे थे, प्रोविंशियल कोर्ट से अपील, जैसे आज के दिन देखो आप, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हाई कोर्ट में जाती, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में, तो होना तो ये चाहिए था कि प्रोविंशियल कोर्ट में जो भी अपील्स आ रही हैं वो कहाँ जानी थी, सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में न जाने के बजाय ये गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास जाती थी, सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाती थी। इससे क्या हुआ कि जो गवर्नर जनरल इन काउंसिल है वो ही रेगुलेशन बनाते थे प्रोविंशियल कोर्ट के लिए और काउंसिल के लिए। तो ये सारे फीचर 1781 जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट था उसमें चीज़ें नहीं की गई। उसके बाद आता है पिट्स एक्ट, जो 1784 का एक्ट है। इस एक्ट में क्या क्या जितने भी एक्ट आ रहे हैं वो पहले वाले को रेक्टिफाई करना चाह रहे हैं ताकि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट रेगुलेट करना चाह रही है कंपनीज की एक्टिविटी को वो ठीक से करे। इसने से पहली बार क्या किया कि जो कॉमर्शियल और पॉलिटिकल एक्टिविटी को सेपरेट किया। सेपरेट करने के पीछे क्या कारण था, मैंने आपको बताया कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था उसका पूरा पहले कंट्रोल था कि सिविल, मिलिट्री, रेवेन्यू, पॉलिटिकल सारे अफेयर्स को हैंडल करना, लेकिन उसके लिए मुश्किल पड़ रहा था, तो उन्होंने दोनों को अलग-अलग कर दिया और दोनों की ड्यूटीज़ बताई कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है ये पॉलिटिकल अफेयर्स को हैंडल करेगा, जो भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज होंगी कंपनीज की कि किसको नॉमिनेट करना है, किसको इलेक्ट करना है, जो डिसीजन लेने हैं वो सारे बोर्ड ऑफ कंट्रोल करेंगे। और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो रहेगा वो जितनी कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, रेवेन्यू से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं, उनको ये हैंडल करेगा। तो इस टाइम ये एक ओरिजिन होता है ड्यूअल गवर्नमेंट का, मतलब dual system of the government यहाँ से स्टार्ट होती है। और इसमें जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है पूरा सुपरवाइज करेगा, जिसमें सिविल आ गई, मिलिट्री आ गई, रेवेन्यू आ गई और जो भी ब्रिटिश पोजीशन इंडिया में है इसलिए। और ये एक्ट काफ़ी सिग्निफिकेंट माना जाता है कुछ कारणों से। पहले तो क्या था कि जो कंपनी की टेरिटरी थी उन कंपनीज की टेरिटरी को बोला जाने लगा British possession, British possession in India, मतलब कंपनी की टेरिटरी अब ब्रिटिश के पोजीशन में। दूसरा क्या था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को सुप्रीम कंट्रोल दे दिया कि जो भी कंपनीज की एक्टिविटी होंगे, अफेयर्स होंगे और एडमिनिस्ट्रेशन होंगे, क्योंकि यहाँ पे वो डायरेक्ट कंट्रोल कर रही है through the board of control and the court of director. और जो गवर्नर की काउंसिल सेटअप की गई मद्रास और बॉम्बे में, क्योंकि इन दोनों को सबऑर्डिनेट कर दिया था, तो वहाँ पे उस टाइम पे काउंसिल नहीं थी, काउंसिल सिर्फ बंगाल में जो गवर्नर जनरल को असिस्ट करने के लिए थी। लेकिन यहाँ पे देखा कि अब यहाँ पे भी ज़रूरत है सेटअप करने की, तो मद्रास और बॉम्बे में भी उन्होंने सेटअप की। इसके बाद एक छोटा सा एक्ट और आता है 1786 का एक्ट। 1786 में क्या होता है, जब लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस को बोला जाता है कि आपको इंडिया में as a governor general appoint किया जा रहा है, तो बोला नहीं मैं नहीं जाऊंगा। क्यों? बोला मुझे चाहिए कुछ पावर सेपरेट, अगर स्पेशल पावर दोगे तो ही जाऊंगा। बोला क्या पावर चाहिए? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बोला कि सबसे पहले जब सेवनटीन थ्री का एक्ट था उस टाइम पे जो काउंसिल बनी थी तो वहाँ पे वोटिंग होती जिसमें मेजोरिटी डिसीजन होता था। बोला नहीं, इसमें जो भी डिसीजन होंगे उसमें मुझे ओवरराइड करने की पावर होनी चाहिए कि जो काउंसिल है मैं उसके डिसीजन को ओवरराइड कर दूँ। तो इसके बाद मान ली गई। दूसरा क्या था कि वो खुद कमांडर इन चीफ रहेगा, मतलब पहले क्या था कमांडर इन चीफ अलग कोई पर्सन होता था, लेकिन बोला नहीं मैं खुद ही कमांडर इन चीफ रहूँगा। तो ये 1786 के एक्ट में कुछ स्पेशल प्रोविजन डाले गए, उसके बाद में इनको अपॉइंट किया गया। उसके बाद में आता है 1793 का एक्ट। इसमें क्या हुआ कि जो पावर लॉर्ड कॉर्नवालिस को दी गई थी as a governor general of Bengal कि भाई जो काउंसिल के डिसीजन होंगे उनको आप ओवरराइड कर सकते हो, वो सारे फ्यूचर गवर्नर जनरल जितने भी आएंगे, जैसे 1813 में जो आया, 1833 में आया, जब भी कोई गवर्नर जनरल आएगा उसके पास पूरी पावर होगी कि वो काउंसिल के डिसीजन को ओवरराइड कर सकता है। और जितने भी बाकी प्रेसिडेंसी हैं, जैसे मेन तो दो ही प्रेसिडेंसी थी, बॉम्बे और मद्रास, वो उसके पूरी सबऑर्डिनेट रहेंगे, मतलब पूरी पावर और कंट्रोल जो भी गवर्नमेंट से रिलेटेड होगी वो गवर्नर जनरल ही देखेगा। और यहाँ पे 1793 में क्या किया कि जो ट्रेड मोनोपोली थी कंपनी की, कंपनी को क्या था कि पहले उसको एक्सटेंड किया जाता दस साल के लिए, बीस साल के लिए, तो यहाँ पे फिर से ट्वेंटी ईयर्स के लिए उसकी ट्रेड मोनोपोली कंपनी की और आगे बढ़ा दी। ऑल्दो रेगुलेट की जा रही थी बट उसको बीस साल का और एक्सटेंशन दे दिया। और उसमें जो कमांडर इन चीफ था, इसी 1793 के एक्ट में जो कमांडर इन चीफ पहले क्या था, गवर्नर जनरल की काउंसिल का ही मेंबर होता था, लेकिन बोला नहीं ये मेंबर ऑफ काउंसिल नहीं होगा, ये अलग से रहेगा commander in chief until unless कि उसको अलग से अपॉइंट नहीं किया जाए। और उसमें क्या हुआ कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था, उनके स्टाफ थे, उनको पे किया जाने लगा इंडियन रेवेन्यू से, मतलब इंडिया का जो रेवेन्यू है उसी से बोर्ड ऑफ कंट्रोल और उसके स्टाफ को पे किया जाएगा। यहीं से हमारी ड्रेन ऑफ वेल्थ, मतलब इंडिया का जितना भी वेल्थ था वो ब्रिटिश में जाने लग गया। जो होम चार्जेस हैं वो तो बाद में इसको बहुत ज़्यादा उजागर किया था काफ़ी हमारे इकोनॉमिस्ट जैसे दादा भाई नौरोजी ने, इन्होंने बुक्स लिखी थी कि कैसे हमारे वेल्थ को ब्रिटिशर्स लेके जा रहे हैं। तो यहीं से वो चीज़ें स्टार्ट होती हैं कि इनको पे ही हमारे इंडियन रेवेन्यू से किया जाता है, तो ऑब्वियसली फिर हमारे एक्सचेकर पे फ़र्क तो पड़ना ही है। नेक्स्ट एक्ट पे चलते हैं, चार्टर एक्ट 1813। यहाँ पे बताया था ना कि 1793 में इसको और 20 साल के लिए बढ़ा दिया, तो ये चार्टर एक्ट 1813 आया। 1813 में क्या किया, उस टाइम पे एक लेसेज फेयर सिस्टम चल रहा था। लेसेज फेयर, लेसेज फेयर क्या होता है, इसका मतलब होता है लीव अलोन, कि अकेला छोड़ दो। ये मेनली क्या था कि जो बिजनेस क्लास थी वहाँ पे या और बाकी मर्चेंट थे ब्रिटेन में, उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया कि सिर्फ जो ईस्ट इंडिया कंपनी है और बाकी जितनी भी आपकी कंपनी है उनको ही ट्रेड क्यों किया जाए, हम भी ट्रेड करना चाह रहे हैं बाहर, और गवर्नमेंट को रेगुलेट नहीं करना चाहिए बिजनेस और कॉमर्शियल एक्टिविटी को। तो इसको ध्यान में रखते हुए वहाँ से देखा कि ये ट्रेड तो बाकी लोगों के लिए ओपन करना पड़ेगा, सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली वहाँ पे नहीं होगी, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी मोनोपोली होगी तो बाकी बिजनेस जो सपोर्ट कर रहे हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट को या वहाँ की एक्टिविटी को वो नहीं करेंगे। दूसरा वहाँ पे क्या हो रहा था, एक कॉन्टिनेंटल सिस्टम चल रहा था। कॉन्टिनेंटल सिस्टम, कॉन्टिनेंटल सिस्टम किसका है, ये नेपोलियन का था। नेपोलियन ने क्या किया था कि जितने भी पोर्ट्स थे यूरोप के, सारे पोर्ट्स को बंद कर दिया कि वो ब्रिटिश में नहीं जाएंगे, और जैसे ही ब्रिटिश में नहीं जाएंगे तो ब्रिटिश का ट्रेड कम हो जाएगा, और ब्रिटिश की बहुत ज़्यादा कॉलोनीज थी, अगर उनका ट्रेड नहीं होगा तो उनका वर्चस्व वर्ल्ड में कम हो जाएगा, क्योंकि ब्रिटिश का क्या था कि सन नेवर सेट, मतलब उनका इतनी ज़्यादा कॉलोनी थी कि उनका जो राज है उसका कभी सूरज छिपता ही नहीं था। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उन्होंने क्या किया कि अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी मोनोपोली को कम करना पड़ेगा और बाकी लोगों को भी उसमें इन्वॉल्व करना पड़ेगा। तो इस एक्ट में उनकी जो मोनोपोली थी ईस्ट इंडिया कंपनी की वो बंद कर दी, सिर्फ दो चीज़ छोड़ी कि जो एक्सेप्ट इन टी और ओपियम, मतलब टी में ट्रेड कर सकते हैं और चाइना के साथ में कर सकते हैं, और बाकी जो ब्रिटिश सब्जेक्ट थे, जितने भी बिजनेसमैन थे, कॉमर्शियलिस्ट थे, उनको यहाँ पे ट्रेड करने का परमिशन मिल गया। और उसी टाइम पे जो क्रिश्चियन मिशनरी थे, क्रिश्चियन मिशनरीज क्या थे, ये मेनली प्रमोट करना चाह रहे थे कि अपने रिलीजन को बहुत ज़्यादा, ये एक एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है इनकी कि धर्म के वो भी यूज़ करना ताकि एक सॉफ्ट पावर के थ्रू ये इंडिया पे रूल कर सकें, तो उनको भी इस टाइम पे अलाउ किया गया। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो, अ, ट्रेड था वो सबके लिए ओपन कर दिया गया, और कंपनी की मोनोपोली मैंने आपको बताया कि सिर्फ टी और ट्रेड विद चाइना ही जोड़ी। और यहाँ पे क्या हुआ कि जो सोवरेंटी ऑफ ब्रिटिश क्राउन थी वो डायरेक्ट असर्शन नज़र आई, मतलब assertion of British crown sovereignty और द कंपनीज टेरिटरी इंडिया, क्योंकि कंपनी को तो बिल्कुल इन्होंने मोनोपोली ख़त्म कर दी, दो चीज़ छोड़ी हैं तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे उनकी मोनोपोली कम कर दी गई। और उस टाइम पे जो वेस्टर्न एजुकेशन था, 1813 में ही प्रॉमिस किया था कि 1 लाख रुपया एजुकेशन पे स्पेशली ओरिएंटल जो हमारे खुद के सब्जेक्ट हैं उनके ऊपर फोकस किया जाएगा ताकि यहाँ के लोगों में पढ़ाया जाए, और क्रिश्चियन मिशनरीज को प्रमोट किया गया कि आप एजुकेशन में, इनलाइटन में। उसी टाइम इनका एक कंसेप्ट चल रहा था वाइट मैन्स बर्डन। ये क्या होता है, वाइट मैन्स बर्डन क्या था, इनकी एक इस टाइप की हेजिमनी इस्टेब्लिश करने का कंसेप्ट था कि हम लोग काफ़ी सिविलाइज हैं, हम इंडियन को यहाँ पे सिविलाइज करने के लिए भगवान ने हमें सिविलाइजेशन के लिए भेजा है। तो इंडियन सोचे हाँ भाई होगा, बट ऐसा कुछ नहीं था, ये इंडियंस पे रूल करना चाह रहे थे। तो यहाँ पे इन्होंने क्या कि वेस्टर्न एजुकेशन को स्प्रेड करना शुरू किया, और जो 1 लाख रुपया था ये उस टाइम पे कोई इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। जो लोकल गवर्नमेंट थी, इसी एक्ट के हिसाब से जो लोकल गवर्नमेंट थी इंडिया में, उनको कुछ पावर दी गई कि आप लोगों पे टैक्स लगा सकते हो, और अगर कोई टैक्स नहीं देगा तो उनको पनिशमेंट, यानी पनिशमेंट या पेनल प्रोविज़न का भी ऑप्शन दिया गया। मतलब थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे हल्का सा डिसेंट्रलाइजेशन भी नज़र आता है कि क्योंकि इंडियन को उसको गवर्न करना, ईस्ट इंडिया कंपनी को भी रेगुलेट करना, और यहाँ पे उनकी मोनोपोली ख़त्म कर दी।
चलते हैं नेक्स्ट एक्ट में। नेक्स्ट एक्ट है चार्टर एक्ट ऑफ द 1833। हर एक 20 साल के बाद एक्ट आ रहे हैं और बीच में सिर्फ इंटरमिटेंट जो छोटे मोटे एक्ट आ रहे हैं जिनको हम बाद में डिस्कस कर रहे हैं। इस एक्ट को बहुत ही महत्वपूर्ण बोला जाता है क्योंकि इसने पूरा सेंट्रलाइजेशन की टेंडेंसी दिखाई है। यहाँ पे इंडिया में सेंट्रलाइजेशन वाला रूल स्टार्ट होता है। जैसे आज के दिन आप देखोगे तो सेंट्रलाइजेशन नहीं है, हमारा फेडरलिज्म का कंसेप्ट है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों पावर डिराइव करते हैं सीधा कॉन्स्टिट्यूशन से। ऑल्दो कुछ फीचर हैं जिसमें सेंट्रलाइज टेंडेंसी नजर आती है, बट मैक्सिमम हमारे फेडरल सिस्टम है। यहाँ पे फाइनल स्टेप था सेंट्रलाइजेशन के लिए, क्योंकि उन्होंने सबसे पहले क्या किया, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल था उसको बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। मतलब पूरा ही इंडिया के लिए एक गवर्नर जनरल रहेगा और उसको इतनी पावर दे दी कि जो बॉम्बे और मद्रास के प्रोविंसेस थे उनकी पूरी लेजिस्लेटिव पावर, मतलब कानून बनाने की पावर छीन ली और सारी पावर गवर्नर ऑफ बंगाल मतलब कलकत्ता में ही पूरी आ गई। और ईस्ट इंडिया कंपनी जैसे कि वहाँ पे उसको टी में और चाइना के साथ में ट्रेड करने की फ्रीडम थी 1813 में, और 1833 में क्या किया, वहाँ से हटा के सिर्फ इसको कि आप सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव काम करो, कॉमर्शियल काम आपका नहीं है, वो हम बाकी जो ब्रिटिश से बिजनेस वाले आए हैं ये सब के लिए ओपन है, वो लोग करेंगे। अब इससे पहले जो लॉज बनाए जाते थे उनको बोलते थे रेगुलेशन, जैसे था ना रेगुलेटिंग एक्ट 1773, उनको रेगुलेशन बोला जाता था, लेकिन इस एक्ट के बाद उनको बोला जाने लगा एक्ट। तो ये यहाँ पे डिफरेंस है। जैसे आज के दिन भी आप देखो, पहले बिल बनता है, बिल पास होता है, पास होने के बाद उसको एक्ट बोला जाता है। इसमें इनकी एक्टिविटीज़ काफ़ी कंट्रोल की गई। और यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ और स्टार्ट की, जो सिविल सर्विस है, जैसे आज के दिन सिविल सर्विस होती है उसका एग्जाम होता है, तो सिविल सर्विस का जो कंपटीशन था ये ओपन कर दिया कि यहाँ पे इंडियन भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, किसी को भी बार नहीं किया जाएगा एम्प्लॉयमेंट के लिए। बट ये प्रोविज़न इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, ये इम्प्लीमेंट अठारह सौ तिरपन में होता, उससे पहले इसको पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। और इसके लिए भी काफ़ी हार्श कंडीशन थी कि उस टाइम की जो लैंग्वेज थी इंग्लिश में होगा, स्पेनिश में होगा, मतलब ऐसी लैंग्वेज थी। फिर भी हमारे इंडियंस ने, जैसे सुभाष चंद्र बोस ने, सत्येंद्र नाथ ने, काफ़ी लोगों ने इसको क्वालिफाई किया लेटर ऑन स्टेज में। तो यहाँ पे ये इन्होंने पूरा ओपन कंपटीशन वाली चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं की और इंडियन को भी एम्प्लॉयमेंट की कोशिश की, क्योंकि इंडियन का उनको साथ चाहिए था। ऑल्दो नेक्स्ट जो एक्ट है उसमें इन्होंने पूरा इंडियंस को भी इंक्लूड करना स्टार्ट किया था। नेक्स्ट बात करते हैं, इससे पहले गवर्नमेंट ऑफ एक्ट 1858 से 1853 का एक एक्ट आता है छोटा सा, पहले उसके प्रोविजन डिस्कस करते हैं कि जो 1853 का था, ये जो चार्टर एक्ट आ रहे थे, जैसे चार्टर एक्ट 1813 है, चार्टर एक्ट 1784 है, चार्टर एक्ट में से सबसे लास्ट एक्ट था जो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पास किया था, जो कि सत्रह सौ तिरानवे से लेकर अठारह सौ तिरपन तक। उसके बाद में उनके डिफरेंट एक्ट, फिर बोलते थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उनका नाम रखा गया, जैसे 1858, उससे पहले चार्टर एक्ट थी, तो यहाँ तक उनके चार्टर एक्ट ख़त्म होते हैं। और इसने क्या किया कि जो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शन थे गवर्नर जनरल की काउंसिल को सेपरेट कर दिया। जैसे पिछले वाले में बताया था ना कि पूरी जो लेजिस्लेटिव पावर है वो कलकत्ता को दी गई और बॉम्बे और मद्रास को उससे हटा दिया। बट 1853 में क्या किया कि जो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शन है गवर्नर जनरल काउंसिल के, उनको सेपरेट किया गया और छः नए member as a councillor council में वहाँ पे उनको अपॉइंट किया गया। और यहाँ पे जो ओपन सिस्टम, जो ओपन सिस्टम की बात कर रहे थे ना हम सिविल सर्विस में, वो ओपन सिस्टम जितना भी सिलेक्शन है, रिक्रूटमेंट है सिविल सर्वेंट का, उसके लिए ओपन कर दिया गया इंडियंस के लिए भी। और यहीं पे एक कमेटी आती है, मैकाउले कमेटी बोलते हैं, जिसको फादर ऑफ एजुकेशन या इंग्लिश एजुकेशन इंडिया में बोला जाता है। उसने जिसने इंडियन पिनल कोड या इंडियन सिविल सर्विस दोनों चीज़ें मतलब उसी वो उसका फादर माना जाता है। इंडियन सिविल सर्विस का तो कॉर्नवालिस को माना जाता है, बट इसने जो रूल्स बनाए थे वो सिविल सर्विस पे लागू होते थे। और इसमें जो कंपनी का रूल था उसको बताया कि आप इंडियन टेरिटरी को अपने पोजीशन में ले सकते हो, लेकिन किसके ट्रस्ट में हो गया अब यहाँ पे ब्रिटिश क्राउन, जो ब्रिटिश क्राउन है वहाँ की क्वीन है, उसके नाम पे जितनी टेरिटरी अपने पोजीशन में रखो, लेकिन कोई पार्टिकुलर टाइम नहीं बताया। पहले क्या हो रहा था, हर 20 साल में चार्टर बढ़ाया जाता था, अब की बार कुछ नहीं बताया, सीधा बताया कि आपको कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है, जब भी पार्लियामेंट, जब ब्रिटिश पार्लियामेंट चाहेगी उस टाइम पे आपको हटाया जा सकता है। और इसी टाइम पे लोकल रिप्रेजेंटेशन, मतलब इंडियन की भी रिप्रेजेंटेशन की इन्होंने काउंसिल में और बाकी लॉ मेकिंग में, और उसमें से नए लेजिस्लेटिव मेंबर गवर्नर की काउंसिल में बनाए गए, जिसमें चार जो लोकल थे, जिसमें से मद्रास से, बॉम्बे से, बंगाल से और आगरा से। कहाँ कहाँ से? मद्रास, बॉम्बे, बंगाल एंड आगरा। यहाँ के जो लोकल प्रोविंसेस के थे उनको भी इंक्लूड किया गया एज ए गवर्नर्स की काउंसिल में, ताकि इंडियंस का भी साथ इसमें दिया जाए। अब बात करते हैं 1858 की। 1858 का एक्ट क्यों आया था? क्यों 1857 में क्या हुआ था? 1857 में फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस, सावरकर ने यही बोला है कि ये फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस था। उस टाइम पे जो सिपाही म्यूटिनी थी, उसको सिपाही म्यूटिनी इसलिए बोला जाता है कि स्टार्ट ही वो, अ, सिपाही जो वहाँ पे, अ, जो नौकरी कर रहे थे, सरकारी नौकरी, जो फौजी लोग थे, उनके द्वारा ये किया गया था, क्योंकि वो है ना हैप्पी थे गवर्नमेंट की कुछ एक्टिविटीज़ के कारण। जैसे कि जो कारतूस यूज़ किया जाता उस टाइम पे इनफील्ड राइफल में, उसमें बताया कि जो आटा भरा हुआ जाता है उसमें गाय और सूअर की चर्बी को मिक्स करके किया था, तो काफ़ी सेंटिमेंट हर्ट हुए थे, वो वन ऑफ द रीजन था। सेकंड, यहाँ की आप इकोनॉमिक एक्टिविटी देखो कि गवर्नमेंट इतना ज़्यादा एक्सप्लोटेशन कर रहा था पेजेंट्स का, ट्राइबल्स का। उसके बाद पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ देखो, फिर काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोटेशन हो रहा था। फिर रिलीजियस में इंटरफेयर हो रहा था, जैसे सती को अबोलिश किया गया 1833 में, लॉ बना के। उसके बाद विडो रीमैरिज एक्ट, मतलब काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जो इंडियंस के जो यहाँ का ट्रेडिशन था उसके अंदर में छेड़खान हो रही थी। तो उसको देखते हुए गवर्नमेंट ने देखा कि अब तो म्यूटिनी आ गई तो हमें कुछ ऐसा कानून बनाना पड़ेगा कि ताकि हमारा जो रूल है वो लेजिटिमेट लगे। क्या लगे? लेजिटिमेट। लेजिटिमेसी क्या होती है कि इस टाइप का रूल होता है कि आप गवर्न कर रहे हो with the consent of the people rather than imposing on the people. तो जब लेजिटिमेसी हो जाती है तो रूल करना इनके लिए आसान हो जाता है, तब लगता है कि जो भी चीज़ कर रहे हो आपके भले में कर रहे हैं। और इसलिए इसको बोला जाता है act of the good government of India. ऐसी कोई गुड गवर्नेंस लाए नहीं थे, पर फिर भी इसका नाम दिया गया था। तो इसमें क्या हुआ कि जो कंपनी वाली चीज़ें हटा के इन्होंने जो गवर्नर जनरल था उसको नाम रख दिया वाइसराय ऑफ इंडिया। और वाइसराय ऑफ इंडिया पहला कौन था? लॉर्ड कैनिंग को फर्स्ट वाइसराय अपॉइंट किया गया। और इसमें और क्या प्रोविजन थे? जो डबल गवर्नमेंट थी जो 1784 में पिट्स एक्ट में स्टार्ट हुई थी, double government, court of director और बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये हटा के इन्होंने सिंपल अपना बाकी सिस्टम रखा, जिसमें एक तो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट होगा, उसके पास पूरी पावर होगी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल करना है, ठीक है। दूसरा वाइसराय होगा जो यहाँ की एक्टिविटी देखें, और सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट को असिस्ट करने के लिए 15 मेंबर की एक काउंसिल बनाई जो कि असिस्ट करेगी सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट में। वो एक एडवाइजरी बॉडी है और सेक्रेटरी ऑफ द चेयरमैन उस काउंसिल का चेयरमैन बनाएगा। और जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट है उसके लिए बताया गया है कि जो काउंसिल है उसको इंडिया में भी स्यू किया जा सकता है, मतलब उसके अगेंस्ट में कोई कोर्ट में फाइल किया जा सकता है और ब्रिटिश में भी किया जा सकता है। तो एक एक्ट काफ़ी मतलब डिफरेंट टाइप का था और इसका अल्टीमेट पर्पज़ यही था कि जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको सुपरवाइज किया जाएगा इंग्लैंड में जितनी भी हैं, क्योंकि कंपनी की एक्टिविटीज़ ऑलमोस्ट इन्होंने ख़त्म कर दी थी पिछले वाले एक्ट में ही। बट इस एक्ट के बारे में यही कहा जाता है कि ये लार्जली कन्फाइंड था सिर्फ ऑफ किसके लिए, improvement of the administrative machinery, ताकि इंडियंस की गवर्नमेंट को ठीक से सुपरवाइज किया जाए। इसने कोई सब्सटेंशियल वे में जो गवर्नेंस चल रही थी उसको चेंज नहीं किया, क्योंकि अल्टीमेट पर्पज़ इनका अपने लेजिटिमेसी इंश्योर करना और इंडियन का थोड़ा बहुत कोऑपरेशन साथ में लेना था। नेक्स्ट उस पर चलते हैं। नेक्स्ट है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। अब यहीं से डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि 1833 वाले में जिसमें गवर्नर जनरल ऑफ द बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया था और पूरी पावर ले ली थी, मद्रास और बॉम्बे को बिल्कुल डिप्राइव ऑफ लेजिस्लेटिव पावर कर दिया था, तो उस टाइम भी सेंट्रलाइजेशन हो गया था। 1861 में यहाँ पे इन्होंने धीरे धीरे डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट किया। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब कि लेजिस्लेटिव पावर बाकी प्रेसिडेंसी को भी दी गई, तो यहाँ पे जो मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी उनको भी कानून बनाने की पावर वापस दे दी, क्योंकि उस टाइम पे इनको इंडियन का कोऑपरेशन चाहिए था, तो बाकी जगह भी इनकी लेजिटिमेसी इंश्योर होनी चाहिए। और जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इन्होंने 3 मेंबर्स को ऐड किया गया, इसमें थे अपने राजा ऑफ Banaras, Maharaja of Patiala और सर दिनकर राव। जब इंडियंस को यहाँ पे इन्वॉल्व करोगे तो ऑब्वियसली इनका एक और लेजिटिमेसी बढ़ जाएगी, क्योंकि हम इंडियंस को उन साथ में लेके फिर अपनी गवर्नेंस चला रहे हैं। और नए कुछ प्रोविंसेस भी बनाए गए, जैसे बंगाल का, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस, पंजाब का, इनकी भी एक लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई, जैसे कि आज के दिन विधानसभा होती है उसी तरह एक लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई। और वाइसराय को एम्पावर किया गया ऑर्डिनेंस बनाने के लिए। जैसे आज के दिन देखोगे तो हमारे संविधान के 123 और 213, ये सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे इस आर्टिकल में लिखा है कि ऑर्डिनेंस कि ऑर्डिनेंस इशू किया जा सकता है जब हाउस, दोनों हाउस या एक हाउस जिस टाइम पे सेशन में नहीं हो। तो उस टाइम पे ये था कि अगर जब भी वायसराय कोई इस टाइप का कानून बनाएगा वो without concurrence of the legislative council, मतलब ज़रूरत नहीं होगी इमरजेंसी के टाइम में लेजिस्लेटिव काउंसिल से पूछे, वो ऑर्डिनेंस पास कर सकता है। और उसकी लाइफ कितनी होगी, छः महीना। और आज के दिन जो ऑर्डिनेंस किया जाता है उसकी कितनी होती है, सिक्स मंथ और सिक्स वीक, ये इसकी मैक्सिमम होती है। तो उसी तरह ये ऑर्डिनेंस का देख सकते हो कि कैसे हमारा इवोल्यूशन हो। और यहीं पे क्या किया कि एक पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। पोर्टफोलियो क्या होता है कि डिफरेंट डिपार्टमेंट में ही चीज़ें रन हो, रेदर देन कि सेंट्रलाइज करें, छोटे छोटे डिपार्टमेंट बनाओ। जैसे कोई बजट का डिपार्टमेंट आज के दिन आप देख सकते हो, दूसरा कोई हेल्थ से रिलेटेड डिपार्टमेंट, तो ऐसे करके छोटे छोटे डिपार्टमेंट उन्होंने बनाए ताकि उसके हिसाब से उसको रन किया जा सके गवर्नमेंट में। तो ये 1861 का एक्ट था। बाकी जो एक्ट हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे और इस सीरीज़ को हम कंटिन्यूसली इसी तरह बैकग्राउंड के साथ में करेंगे। Thank you, thank you for watching.